Hello friends, आज मैं आपको poetry 2010 की movie explain करने वाल हूँ ये movie एक grandmother की बारे में है, जो poetry करना चाहती है पर उसके family में जो crime होता है, उससे वो भाग नहीं सकती एक जबर्दा statement के साथ ये movie execute होती है, तो चलिए शुरू करते है movie start होती है, और हमें एक नदी दिखाई गई है नदी के किनारे पे कुछ बच्चे खेल रहे होती है, वो जब नदी में देखते है तो वहाँ एक लड़की की body तेर रहे होती है, इसके बाद नेक सिन में हमें जो grand mother है, वो दिखाई गई है, हमारे main character का नाम मिया है यह hospital में बेटी हुए होती है, यह doctor के पास आती है, तो इसके शिकायत होती है कि इसका हाथ दुकरा है doctor से बात करते करते, उसे एक शब्द याद नहीं आता doctor इसके लिए concern हो जाता है, कि अगर इसे कोई भी word याद नहीं आ रहा होगा, तो यह बड़ी बीमारी हो सकती है उसके लिए test ओगरावा मंगवाता है, मिया के आम के लिए doctor कहते है कि थोड़ी exercise करनी चाहिए hospital से मिया जब भार आती है, वहाँ एक औरत रो रही होती है नदी में जो लड़की मिली थी, यह उसकी ही मदर है यह लड़की और मिया का grandson, यह दोनों एक ही school में पढ़ते थे मिया को अब यह पता जल जाता है, मिया hospital से निकल के अपने job पर आ जाती है एक बहुत बुड़ा आत्मी होता है, जिसके care वो रखती है इसे वो नहलाती है, इसके सब वो काम करकर वहाँ से जाती हुई हमें दिखती है जाते जाते इस आत्मी को बदा कर जाती है, तो यह आत्मी उससे रोकने वाला होता है पर वो कहती है कि बहुत सारे काम मैंने आच कर लिया है यह बुढ़ाद में फिर उसे पास बुलाता है उसे as a bonus बहुत सारे पैसे देता है मिया जहाँ काम करती है उसके नीचे ही grocery shop होता है यह जो grocery shop है यह इस old man की daughter-in-law चलाती है मिया डाटर-in-law से कहती है कि old man ने मुझे बहुत सारा bonus दिया है डाटर-in-law कहती है कि तुम्हें बहुत ही पसंद करता होगा वरना वो किसी को भी पैसे नहीं देता मिया जब घर पर आती है बहुत सोल से गाना चल रहा होता है गाना चला कर उसका grandson सोय हुआ होता है कुछ गलत है ऐसा मिया को लगता है और उससे पूछती है पर वो कुछ भी नहीं बताता मिया के grandson का नाम जॉंग है जब रात होती है तो जॉंग खाना का रहा होता है तब मिया उससे पुछती है मैं तुम ने क्यों नहीं उठाय थे जॉंग कहता है कि मेरा mobile खराब है मिया उससे पुछती है कि आध जो लड़की मर गई थी तुमारे classroom में है तुम उसे जानते होगे जॉंग कहता है वो मेरे classroom में थी पर मुझे उसका नाम भी नहीं पता था मिया को exercise की ज़रूरत है इसलिए मिया और जॉंग यह दोनों रात में badminton खेलते है जॉंग को अपने friends का call आजाता है और रात में यह अपने friend के साथ यह निकल जाता है next scene में हम देखते है मिया जोती है कि cultural center में आती है इसे poetry का class करना होता है जब वहाँ पोचती है वहाँ की secretary कहती है कि हमने पूरी admission feel कर ली है मिया कहती है कि और कुछ नहीं हो सकता उसे करना ही होता है तो इसलिए अब यह इस class को join कर लेती है मिया class में बैठती है poetry सिखाने वाला professor जो होता है उसके हाथ में apple होता है वो सबसे कहता है कि आपने कितने बार apple देखा होगा life में पर कभी भी आपने really apple नहीं देखा है जब आप apple देखोगे उसके बार काईया आप देखोगे उस पर जैसा light आ रहा है उस पर जो freckles है बहुत सारी चीज़े आपको दीख जाएगी इस तरह से आपने कभी भी apple को नहीं देखा होगा उन सब को फिर exercise देता है उन सब को actual में चीज़े जो होती है वो देखकर आने होती है प्रोफेसर कहता है जब भी तुम चीज़ों को सही तरी के उससे देखोगे तो poetry अपने आप आ जाएगी मिया घर पर आती है और यही exercise करने लग जाती है थोड़ी दिन में उसका grandson आता है और अपने बहुत सारे friends को लेकर आता है यहाँ उनके एक secret meeting चल रही होती है नेक्स दिन मिया वरांडे पर बैठती है और paid को देखती है पेड को पहली बाद देख रही है इस तरह देख रही होती है उसे फिर एक call आता है जोंके friend के parent का यह call होता है मिया गेती है मेरी poetry class है यह खतम करकर हम मिल सकते है जहें poetry class खतम हो जाती है तो पहाँ पैरेंट वहाँ आय होता है यह parent फिर मिया से पुछता है क्या तुम poetry कर रही हो मिया कहती है कि मैं सिर्फ classes वेगरा ले रही हूँ वो फिर कहती है कि मैं हमेशा से poetry करना चाते थी मेरी पेटी थी वो भी मुझे कहा करती थे कि तो यह poetry सीखनी चाहिए मुझे कभी वक्त ही नहीं मिला जब वो छोटी थी उसके teacher ने भी उसे inspire किया था पर अब 50 साल बात जब उसने poetry glass का poster देखा तो अब उसे इसे pursue करना था यह parent फिर मिया को एक hotel में लेका राता है यहाँ और भी चार लोग होते हैं यह जो बात करना चाह रहे हैं यह beer विगरा मंगावकर पोस्वन कर रहे होते हैं तो इन्हों से एक बोलता है कि हमें जल से जल इस पर बात करने चाहिए फिर जो matter है यह सब को समझाते हैं जो लड़क करता है यह जो छे लड़के थे उन्होंने confession कर लिया है और यह जो छे लड़के होते हैं यह इन parents के इस son होते हैं यानि कि मिया का grandson जौंग भी इसमें शामिल था पिछले सिन में हमने देखा था कि John अपने friends के साथ beating कर रहा है यह वही problem वो face कर रहा है यह parent फिर बोलता है कि कि इतना जादा मैंटर हमें बढ़ने नहीं देना चाहिए पुलिस और लड़के की जो मदर है इनसे हमारी बातचीत बहुत ही सही चल रही है हम पैसे देखकर यह settlement कर सकते हैं यह सब बात वो कर रहे होते हैं तो यह मिया वहाँ से चली जाती है बाहर जाकर लाल फूल होता ह जिसे और देखने लग जाती है यह parent फिर उसके पास आता है मिया कहती है यह जो लाल फुल है यह bird रिप्रेजन करते है और यह जो फूल होता है यह shield की तरह होता है यह भी उसे कहती है इसका मतलब है यह जो वहाँ एक गलत हुआ है पर इन सब को यह shield कर रहे है रात में जब music चल रहा होता है, उसे बन करना होता है, तो यह बन नहीं कर पाती है, बहुत डिस्टर बो हो जाती है, इसकी चीजे भी हो ढूंटे है, उसे कुछ ना कुछ तू मिल जाए, मिया को फिर से parents का call आता है, और इनकी meeting हो रही होती है, यह सब decide करते हैं, कि सब ने मिलकर जॉंग को जानती है और मुझे भी पहचानती है उससे गिल्टिए महशूस होता है और वहाँ से चली जाती है फिर वो अपने जॉब पर हमीं है जब आइधा की अच्छा होता है मिया कहती है कि मुझे क्हता की हूर्म को गलत सिंगनल जा सकता है यह क्येकर बात स्थी मिया फिर ऌ出 ऑच की घर पर है रोका लेने लग जाती है रोद बुरा लग रहा है और मैं भी यह पैचान लेता है और बाहरी आवास सुन रहा होता है मिया जब घर पर आती है तो जॉंग टीवी देख रहा होता है वो सब मेस करता है और अपने रूम में चला जाता है मिया उसे फिर से वापस बुलाती है कि मिया उसे कहती है जो भी गंदे उससे निकालनी पाती है नेक्स दिन ब्रिक्फास्ट में ज़रा ओक्वर्डनेस होता है जॉंग अच्छे से नहीं खाता तो मिया उसे कहती है कि मुझे एक ही वर्ड में चीज अच्छी लगती है तुमारे मुँ में फूड तो तुमें सब कुछ ये खतम करना है इसके बाद नेक्सिन में जॉंग के स्कूल में मिया हमें दिखती है अपने पोईटर के लिए ही इंस्पिरेशन वो ढूंड रही है जो लड़की मर चुकी है वो इस स्कूल में थी वो कहा कहा जाकर आई होगी ये सब वो देखकर वो अंडर करती है सिटी में एक जगा पर पोईटर रिडिंग चल रही होती है मिया वहाँ जाती है वहाँ जाने पर बहुत सारी पोईटरियों सुनती है वहाँ एक यंग लेड़ी होती है जिसके पास मिया जाती है उसे कहती है कि तुम बहुत ही अच्छे से poetry करती हो, पर तुम ही पहले poetry नहीं कर पाती थी, मिया की तरह ही होती है, मिया उसे पुछती है कैसे तुम आप poetry कर सकती हो, वो औरत उसे कहती है कि poetry करना ये एक flow की तरह होता है, जब inspiration आती है तब सब कवीता बहार आ जाती है, मिया क पिल्स लाने के लिए थी कि मेरी लास्ट विश है मुझे आदमी की तरह महसूस करकर मनना है मिया कहती है कि अब अब अबने आपका ख्याल तुम खोदी रखो अब वो वहाँ फिर से नहीं आने वाली मिया को डॉक्टर ने उसके रिजर्ट के लिए बुलवाया होता है वो उसे पता चलता है कि उसे अलजायमर है थोड़े दिनों बाद वो सब कुछ भूलने लग जाएगी वो आप डॉक्टर के पास फूल होते है वो कहती है यह जो फूल है यह पेन सिंबूलाइस करते है मिया जो भी सब एक्सप्रियेंस कर रही होती है यही उसे वर्ड में दिखता है वो अपने नोटबूक में लेती है जैसे टाइम पास होता है वैसे फ्लावर्ज भी फेड होते जाते है मिया फिर उस पैरन के पास आती है उसे कहती है जो भी सब पैसे हमें उस मदर को देने है उतने पैसे मेरे पास नहीं है क्या तुम मुझे लोन दे सकते हो यह parent उसे मना कर देता है next day मिया poetry class में जाती है poetry class में सब लोगों के जो beautiful experience है वह जता रहे होते है मिया का जब टन आता है तो कहती है कि मेरी बड़ी sister थी जब भी मैं छोटी थी तो मुझे पुकारती थी और मेरे hairs को अच्छे से करती थी यह कोम करती थी जब भी मुझे पुकारती थी उस पुकार में प्यार था वो जब मेरे बाल सहलाती थी तो मुझे बहुत beautiful लगता था वो मुझे बहुत ही प्यार करती थी मिया घर जाते वक्त river के पास आती है जहाँ इस लटकी ने suicide की थी उस spot पर वो आ जाती है यहाँ एक rock पर बैठती है और वो ही सोचने लग जाती है वो जो feel कर रही है यह poetry में उतार नहीं पा रही वो आ फिर बारिश आ जाती है वो बस लेकर जो old man था जिसके पास वो फिर से जाने नहीं वाली थी वो वहाँ आ जाती है उसने अभी हभी कहा था कि उसे फिर से beautiful महसुस करना है old man के पास आकर उसे pills देती है यह दोनों फिर intimate हो जुके है यह हमें दिखता है मिया जब घर पर आती है वहाँ एक reporter आयो होता है यह जो report होता है इसे settlement के बारे में जो भी सब हो रहा है इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता पर इसका guess होता है तो मिया से बात करने लग जाता है मैं उसे बहुत सारी information देती है पर उसे फिर realize होता है इसे सच मुच में कुछ भी पता नहीं होगा यह मुझे सिर्फ information निकल वालेगा इसलिए उसे वो दूर भागती है reporter को जो भी information मिया ने दी थी इसकी वज़े से अब parents पर ज़्यादा ही pressure बढ़ चुका है parents ने मिया को बुला आता है मिया को सब कहते है कि जो mother है उसके पास तुम जाओ उसे कहो कि उसे कितने पैसे हम देने वाले है तुम औरत हो तो तुम औरत से अच्छी तरीके से बात कर सकती हो तुम जो भी अब सब कहोगे यह बहुत ही important होगा जोंके classmate का parent होता है अब मिया को जिस लड़की की family थी उसके पास वो लेकर आता है मिया वहाँ पोच्चती है घर पर जाती है पर वहाँ कोई भी नहीं होता उस लड़की की photo देखती है नेबर मिया को कहती है कि घर पर कोई नहीं है लड़की की mother जो है वो field पर कही है वो शाम तक आएगी मिया कहती है ये field में जा सकती हो अब उसे location मिल चुकी है तब वे खेतों में जा रही होती है जाते जाते एक बड़ा सा पेड उसे दिखता है और यहाँ बहुत ही sweet fall होते है ये जमिन पर पड़े होते है ये इसे खाती है और इसे बहुत ही sweet लगते है ये मदर के पास आती है उसे कहती है कि आज मैंने apricot खाए और ये जाड़ से नीचे किर चुके थे एक नई life की तलाश में और कुछ beautiful बनने के लिए ये जमिन पर पड़े हुए थे मिया फिर मदर से कहती है कि ये साल क्रॉप्स के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा इतना अच्छा sunlight आ रहा है मदर कहती है कि अब अच्छा क्रॉप आएगा पर बहुत ही ज़्यादा supply भी हो जाएगा इसलिए ज़्यादा पैसे उन्हें नहीं मिलने वाले मिया कहती है कि मुझे यहाँ रहना कितना अच्छा लगेगा मदर कहती है कि अच्छल में जब तुम यहाँ रहोगे तो बहुत ही difficult होता है मिया जिस spiritual life के बारे में बात करती है यह इस मदर की नहीं है वो reality में जी रही है पेट से फल गिरा तो यह उसका purpose है इसा उसे लग रहा है पर इसा कुछ भी नहीं है जो मदर की life है यह difficult है यह real है मिया उससे कुछी बात नहीं करती है और वहाँ से चली जाती है पैरेंस को कहती है कि मैं उसकी मदर से मिलनी पाई मिया फिर से poetry reading में आती है वहाँ एक police officer होता है जो लोग को हसाता है poetry करता है इसकी poetry इतने beautiful नहीं होती है और यह generally dirty भी होती है मिया की वहाँ जो friend होती है उससे कहती है कि poetry के meaning ही यह है कि यह beautiful हो पर इस आदमी की जो poetry है यह उतनी अच्छी नहीं है इसी इससे problem होता है यह सब फिर dinner करते है इस dinner में police officer को मिया की friend बुला थी है जो मिया ने कहा था वो सब कहती है police officer उससे apologize करता है police officer कहता है कि मुझे इतना सब कुछ इसके बारे में नहीं पता इस poetry class में मिया का जो teacher होता है उसे भी invite किया होता है वो यहाँ और एक poet को लेकर आता है जब यह सब dinner करने के लिए बैठते है तो मिया अपने teacher से गहती है कि आपने मुझे बताया था कि poetry उडने चाहिए पर ऐसा मेरे साथ नहीं हो पा रहा मिया कि teacher के साथ और एक poet जो आया हुआ होता है यह दर्द में होता है यह बहुत द्रंग होता है और इसको इस पर believe नहीं हो पाता वो यह believe नहीं करता कि poetry fly करती है inspiration आ गई और आपने सब कुछ लिख डाला एसा कभी भी नहीं होता यह इस poet का perspective होता है हर poet अलग-अलग होता है और सब की process अलग-अलग होती है इस class के बाहर मिया होती है और वो रो रही होती है police officer उसके पास आता है उसे पुछता है कि क्या कुछ problem है next day मिया ने जो लड़की ने suicide कर ली थी उसकी photo अपने पास लाई होती है और वो lunch driver पर लग देती है यौंग वहा आता है इस photo को देखता है पर उस पर ज़्यादा कुछ react नहीं करता अपने आप डीवी देखने लग जाता है यौंग फिर नेचे छोटी लड़कियों के साथ खेल रहा है यह हमें दिखता है जो भी सब उसने किया है इससे उसे कुछ फरक नहीं पढ़ रहा और अपने life का enjoy कर रहा है इसा सब कुछ मिया देख रही होती है अब जो मदर थी उसके साथ सब parents की meeting चल रही होती है यह दोनों एक दुसरी को जानते है यह वो ज़ता दे नहीं मिया वहाँ से बाहर चली जाती है एक parent उटता है उसे पुछता है कि तुम कहा जा रही हो मिया कहती है कि मैं पैसे नहीं दे पाऊंगी यह parent कहता है तुम पैसे देने ही पढ़ेंगे अगर तुमने पैसे नहीं दे तो यह settlement नहीं हो पाएगा यह बहुत ही बुरा हो सकता है मिया को पैसे देने ही पड़ेंगे मिया फिर हमें दिखती है ओल्ड मैन के पास हुआ जाती है उसे कहती है कि मुझे five million यान चाहिए ओल्ड मैन उसे पुछता है किस के लिए चाहिए ये उसे कुछ भी बता नहीं रही होती वो कहता है कि क्या मैं तुम्हें ऐसे ही दे दू मिया फिर उसे ब्लैकमेल करती है वो कहती ही कि जो भी हमारे साथ हुआ था वो तुम्हारे फैमिली को में बता सकती हो और मैन उसे पुछता है क्या तुम्हें ब्लैकमेल कर रही हो ओल्मैन के पास कुछ आप्शन भी नहीं होता इसलिए वो सब पैसे उसे दे देता है मिया ये सब पैसे पैरेंट को जाकर दे देती है घर आते आते यॉंग उसे गेविंग पारलर में दिखता है उसे वहाँ से वो निकाल थी है और एक रेस्टारन में लेकर आती है उसे उसका जो फेवरेट पिजा होता है वो वो खिला थी है वो फिर यॉंग को कहती है कि कल तुमारी मदर आने वाली है उसने बहुत दिनों से तुमें नहीं देखा है इसलिए उसे तुमें देखना चाहिए इसलिए मैंने उसे पुला लिया है जब ये दोनों घर पर आते है यॉंग की जो नेल्स होते है ये बढ़ चुके होते है ये सब वो काट देती है यॉंग को फिर वो कहती है कि तुम अच्छे से आप बात ले लेना जब तुम अपनी बॉड़ी क्लीन रखोगे तब ही तुम्हारा माइंड भी क्लीन रह सकता है रात में दोनों बैडमेंडन खेल रहे होते है तो मिया का पुलिस फ्रेंड यहा आ जाता है यॉंग को औरेस्ट करकर वो लेकर जाते है मिया उसके फ्रेंड के साथ ही बैडमेंडन खेलने लग जाती है इसका मतलब है यॉंग को उसने ही आरेस्ट कर वाया था यॉंग जेल में जाने से पहले उसे एक मैसेज वो दे कर गई है उसके जो बॉड़ी है उसे वो फर्सली क्लीन करने है उसके बाद ही वो अपना माइंड क्लीन कर पाएगा उसे अपना माइंड क्लीर करना है और ये एक प्रोसेस है ये उसे कह कर जाती है रात में एक पोईटर लिखती है दूसरे दिन पोईटर लास होता है यहां मिया नहीं आती, उसके teacher को उसने जो poetry लिखी होती है वो देकर वो चली जाती है, मिया की daughter घर पर आती है तो मिया उसे कही भी नहीं दीखती है जो मिया ने poetry लिखी थी, वो हमें अब पड़कर सुनाई जाती है इसमें लिखा होता है कि दिन भर आकाश में freedom के साथ birds गुमते है जो फिर से forest में आते है क्या वो तभी भी सिंग कर रहे होते है इसमें लिखा होता है जो confession में करना चाती हो क्या हो में कर सकती हो अब ए good bye कहने का time आ चुका है जो promises कभी भी खतम नहीं होते ब्रिच पर जा रही है जहां उसने suicide की थी यह हमें दिखाये जाता है यह जो सब feelings है यह इस लड़की की और मिया की सेम है यह हमें दिखाये जाता है यह later फिर आके बढ़ता है इस later में लिखा होता है यह मैं सब के लिए pray कर रही हो आप सब को पता होगा कि मैं आप सब से कितना प्यार करती थी मैं आप सब को दुबाय देती हूँ और मैं dream करना start करती हूँ अब मैं सोने जा रही हूँ पर मैं फिर से light में उठूंगी यह जो सब कविता है यह heaven के बारे में अब हमें ब्रीज दिखता है जिस पर लड़की है और अब यह कुदने वाली है मिया ने भी इस ब्रीज से ही छलांग लगा कर suicide कर ली है मिया जो है यह heaven पर believe कर रही है उसका जो अंध है उसमें वो heaven में चली गई है यह वो believe कर दी है लड़की ने suicide कर ली थी पर यह बदल नहीं सकती यह लड़की एक अच्छे जगा भरे यही वो hope कर सकती है इस लड़की के लिए जो भी सब करना था तो मिया ने वो card डाला है इस लड़की को justice मिलना चाहिए तो अपने grandson को ही जेल में उसने डाल दिया है रड़की मदर को उसके financial situation के लिए बहुत सारे पैसे मिलने चाहिए थे यह भी उसने insure किया और उसने वो पैसे उसे दे दिये है हमें लग सकता है यह इसने suicide क्यों किये पर इसका जो भी सब उसे करना था वो एक कर चुकी है और वो सब कुछ अब भूलने लग जाएगी जिस तरह से उसका nature है वो free है लोग से वो बात करती है वो रोग करनी पाएगी अब उसके इस world में सब कुछ काम खतम हो चुके है तब उसने अप suicide कर ली है पर वो hopeful है कि वो heaven में जाएगी कोई इसके लिए ज़्यादा दुखी ना हो इसलिए वो सब को बता कर जाती है कि वो जा रही है अपनी मर्जी से जा रही है और सब के लिए वो दुबा कर जाती है यही movie खतम हो जाती है लास में मिया को जो भी सब सही लगा उसने वो कर डाला मरते वक्त उसे जो peace चाहिए था उसने खुद से बना लिया लड़की जो है वो एक अच्छे place में होगी या अपने मन में उसने डाल लिया है जिससे वो शान्दी से मर सकती है बहुत ही impactful यह movie थी आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटफेशन आइकोन भी दबा दीजे यानि कि आप सब को बहुत सारी movies ही मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे एक नई मूवी के साथ तब तक के लिए थांक्यू और आप आपने आपका ख्याल रखे